नमस्कार दोस्तों, केंद्र सरकार का बड़ा फैसला देश भर में लागू हुआ राशन का नया नियम, तो वो नियम जान लेते हैं क्या है और इसमें क्या क्या बदलाव हुए हैं दोस्तों। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना लेते हुए स्टार्ट करते हैं। कभी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाकर सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूले दोस्तों, ताकि जो रेगुलर वीडियो डालते हैं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि क्या बदलाव हुए हैं। अगर आप भी राशन कार्ड लाभार्थी हैं और सरकार की फ्री राशन योजना का लाभ ले रहे हैं तो आपके लिए अच्छी खबर है। आपको बता दें कि सरकार के इस नियम के बाद कोटेदार किसी भी सूरत में कम राशन नहीं दे सकेंगे। दरअसल सरकार ने कोटेदारों के लिए नया नियम लागू कर दिया है। एक तरफ सरकार ने लोगों के फ़ायदे के लिए फ्री राशन की अवधि दिसंबर तक के लिए बढ़ा दी है, जैसे कि आपको पता है, और नहीं पता है तो दिसंबर के लिए बढ़ा दी गई है, दिसंबर तक आपको। वहीं दूसरी तरफ मोदी सरकार की महत्वाकांक्षी one nation one ration card Yojana भी पूरे देश में लागू हो गई है, जिसके बाद सभी दुकानों पर online electronics point of sale epos यानी epos डिवाइस को अनिवार्य कर दिया गया है। सरकार के इस फैसले से आप किसी भी लाभार्थी को कम राशन नहीं मिलेगा। पहले क्या था, पहले जो है स्टेट में एंट्री करते थे तो उनके हिसाब से जो है डाल देते थे, बट अब राशन तोल में नहीं होगी गड़बड़ी। दरअसल केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा कानून नेशनल फूड सिक्योरिटी लॉ के तहत लाभार्थियों को सही मात्रा में जो है खाना उपलब्ध करा हो, इसके लिए राशन की दुकानों पर electronic point of sale EPOS उपकरणों को इलेक्ट्रॉनिक तराजू के साथ जोड़े जाने के लिए खाद्य सुरक्षा कानून नियमों में संशोधन कर दिया है। इसके बाद अब सभी कोटेदारों को इलेक्ट्रॉनिक तराजू रखना अनिवार्य हो गया है। सरकार इसके लिए इंस्पेक्शन भी जो है इंस्पेक्शन भी करवा रही है ताकि कोई कोटेदार अब चोरी ना कर सके। देश भर में लागू हुआ नया नियम। सरकार के इस आदेश के बाद अब देश में उचित दर वाली सभी दुकानों को online electronic of point of sale यानी e POS E O S device के से जोड़ा जोड़ दिया जाएगा। ठीक है, यानी अब राशन तोल में गड़बड़ी की कोई जो गुंजाइश ही नहीं बची है। आपको बता दें कि सरकार ने राशन डीलरों को जो है हाइब्रिड मॉडल की पॉइंट ऑफ सेल मशीन मुहैया कराई गई है। सार्वजनिक वितरण प्रणाली पीडीएस के लाभार्थी को किसी भी सूरत में कम राशन ना मिले। आपको बता दें कि मशीनें ऑनलाइन मोड के साथ ही नेटवर्क न रहने पर ऑफलाइन भी काम करेगी। क्या है नियम, तो नियम जान लेते हैं। सरकार की तरफ से जो है सरकार की तरफ से दी गई जानकारी के अनुसार ये संशोधन एनएफएसए के तहत लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली टी टीपीडीएस के संचालक की पारदर्शिता से सुधार के माध्यम से अधिनियम की धारा 12 के तहत खाद्यान्न तोल में सुधार प्रक्रिया को और आगे बढ़ाने का एक प्रयास है। दरअसल लगातार ये शिकायत आती रहती थी कि कई जगहों पर कोटेदार जो है कम राशन तोलते हैं। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम एनएफएसए के तहत सरकार देश के करीब 80 करोड़ लोगों को प्रति व्यक्ति प्रति माह पाँच किलो गेहूँ और चावल जो है खदान क्रमशः दो तीन रुपये प्रति किलो की रियायती दर पे दे रही है। तो ये जो बदलाव हुए हैं वो सरकार ने जा, जानकारी दी कि epos उपकरणों को उचित तरीके से संचालित करने वाले राज्यों को प्रोत्साहित करने और सत्रह रुपये प्रति क्विंटल और अतिरिक्त मुनाफे से बचत को बढ़ावा देने के लिए खाद्य सुरक्षा राज्य सरकार की सहायता नियमावली 2015 के उप नियम दो के नियम सात में संशोधन किया गया है। इसके तहत पॉइंट ऑफ सेल डिवाइस की खरीद, संचालन और रख रखाव की लागत के लिए प्रदान किए गए अतिरिक्त मार्जिन से अगर किसी भी राज्य केंद्र शासित प्रदेश को यदि बचत होती है तो उसे इलेक्ट्रॉनिक तोल तराजू की खरीद, संचालन एवं रख रखाव के साथ दोनों के एकीकरण के लिए उपयोग में लाया जा रहा है। यानी सरकार अब लाभार्थियों तक पूरा राशन पहुंचाने के लिए सख्त हो गई है दोस्तों, ठीक है। तो ये जो है आज की जानकारी है। तो जो भी जो कोटेदार थे, ठीक है, वो अब जो है आपका अनाज नहीं मार सकते हैं दोस्तों, क्योंकि जो है epos लॉन्च हो चुका है, जैसे कि आपने देखा भी होगा। तो दोस्तों ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।